नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज के सुर्खियों।
शेयर बाजार के रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत, सेंसेक्स तिरपन हजार और निफ्टी पंद्रह हजार आठ सौ सत्तर के पार। सेंट्रल बैंक और आईओबी का होगा निजीकरण, इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी बेचेगी सरकार।
केंद्र सरकार ने विनिवेश के लिए दो बैंकों को शॉर्टलिस्ट कर लिया है। ये bank central bank of India और इंडियन ओवरसीज बैंक है। विनिवेश के पहले चरण में दोनों बैंकों में सरकार इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी बेच सकती है।
पहले चयन में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी बेचने की योजना है। इस खबर के बाद स्टॉक मार्केट में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज बैंकों के शेयर में बीस प्रतिशत अपर सर्किट लगा है। आईओबी के शेयर इस खबर के पहले उन्नीस दशमलव पचासी रुपए पर ट्रेड कर रहे थे, जो अचानक उन्नीस दशमलव अस्सी प्रतिशत चढ़कर तेईस दशमलव साठ रुपए पर पहुंच गए। वहीं सेंट्रल बैंक के शेयर बीस रुपए से उन्नीस दशमलव अस्सी प्रतिशत चढ़कर चौबीस दशमलव बीस रुपए पर पहुंच गए। इन दोनों बैंकों के प्राइवेटाइजेशन के लिए केंद्र सरकार बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में बदलाव के साथ कुछ अन्य कानून में बदलाव करेगी। साथ ही आरबीआई के साथ भी चर्चा होगी। नीति आयोग ने इन दोनों बैंकों के नाम की सिफारिश दी थी। Bureau report, BCN news.
अब लोगों को मसाला भी महंगा पड़ने लगा है। मसालों में सबसे महत्वपूर्ण चीज लौंग के भाव उछाल मार रहे। जो लोग पंद्रह दिनों पहले 400 से 500 रुपए प्रति किलो बिक रही थी, वही अभी सीधे 250 से 300 रुपए प्रति किलो बढ़कर 750 से 800 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है।
लोगों के अभी काढ़ा बनाने का प्रमाण कम करने के बावजूद लौंग के भाव में इजाफा हुआ है। जब से corona कम हुआ है, तब से लोगों ने काढ़े का प्रमाण कम कर दिया है। इसके चलते काढ़े के लिए जिन मसालों की डिमांड हुआ करती थी, वह भी कम हो गई है। लेकिन मसालों के भाव उछाल मारना नहीं छोड़ रहे। लौंग की तरह ही बड़े इलायची में भी सौ रुपए प्रति किलो का इजाफा हुआ है। पाँच सौ से पाँच सौ बीस रुपए प्रति किलो चलने वाली बड़ी इलायची अभी 600 से 640 रुपए प्रति किलो और बड़ा दाना वाली इलायची का भाव 700 से 740 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गए हैं। Bureau report, BCN news.
Share बाजार ने आज रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की है। शुरुआती कारोबार में सेंसेक्स तिरपन हजार सत्तावन दशमलव ग्यारह के नए शिखर पर पहुंच गया, तो वहीं निफ्टी एक सौ सत्ताईस अंकों की उछाल के साथ पंद्रह हजार आठ सौ तिहत्तर के स्तर पर है।
बीएसई का तीस स्टॉक वाला प्रमुख संवेदी सूचकांक सेंसेक्स मंगलवार को 310 अंक की बढ़त के साथ बावन हजार आठ सौ पचासी दशमलव शून्य चार के स्तर पर खुला। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी पंद्रह हजार आठ सौ चालीस दशमलव पचास के स्तर से आज दिन की कारोबार की शुरुआत की गई। शुरुआती कारोबार में निफ्टी नेक्स्ट पचास में तीन सौ पंचानवे दशमलव पैंतीस अंक, निफ्टी मिड कैप पचास में सड़सठ दशमलव पचासी अंक, निफ्टी बैंक में दो सौ पचपन दशमलव साठ और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में एक सौ तेईस दशमलव पचपन अंकों की बढ़त दिख रही है। Bureau report, BCN news.
Consumer protection e commerce rules 2020 में उपभोक्ता मंत्रालय ने संशोधन का मसौदा जारी किया है। इसमें ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा के लिए कई नए प्रावधान सुझाए गए हैं। इनमें इन पोर्टल पर फ्लैश सेल, भारी डिस्काउंट और क्रॉस सेलिंग के नए प्रावधान शामिल है। ई कॉमर्स रूल्स 2020 दो साल पहले 23 जुलाई 2020 से अमल में आए थे।
सरकार को ई कॉमर्स और ऑनलाइन शॉपिंग में धोखाधड़ी और अनुचित व्यापार व्यवहार की कई शिकायतें मिली थी। इसके बाद सरकार ने ई कॉमर्स के लिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स में बदलाव की तैयारी है। परंपरागत ई कॉमर्स फ्लैश सेल्स पर रोक नहीं होगी। खास तरह की फ्लैश सेल या ऐसी सेल पर रोक होगी जो एक के बाद एक आयोजित हो। ग्राहकों की पसंद सीमित करे, कीमत बढ़ाने व व्यापार के समान अवसर रोके। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के अनुपालन के लिए एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर की नियुक्ति की जाएगी। सरकार स्थानीय उत्पादों की बिक्री को प्राथमिकता देना, ई रिटेलरों का उद्योग और आंतरिक व्यापार विभाग के पास अनिवार्य रजिस्ट्रेशन जैसे नियम शामिल है। केंद्र सरकार के इस कदम का मकसद ग्राहकों के प्रति कंपनियों को जवाबदेह बनाना और नियामकीय व्यवस्था को सख्त बनाना है। प्रस्तावित संशोधन में ई कॉमर्स कंपनियों को किसी भी कानून के तहत अपराधों की रोकथाम, जांच करने और सरकारी एजेंसी से आदेश मिलने के बहत्तर घंटे के भीतर सूचना मुहैया करानी होगी। मंत्रालय ने कहा है कि उद्योग निकाय और ई कॉमर्स फर्मों के लिए प्रस्तावित नियमों पर अपना सुझाव और टिप्पणी 6 जुलाई तक भेज सकते हैं। इसके जरिए सरकार ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर पारदर्शिता लाना चाहती है। Bureau report, BCN news.
5G सेवा को लेकर सभी टेलीकॉम कंपनियां तैयारी कर रही है। इस पर सुनील भारती मित्तल की भारती एयरटेल ने 5G नेटवर्क सॉल्यूशन उपलब्ध कराने के लिए टाटा ग्रुप से हाथ मिला है। दोनों कंपनियों की ओर से जारी संयुक्त बयान में कहा गया है कि इस साझेदारी के तहत Tata group open radio based O RAN, open radio access network develop और NSA SA non stand alone stand alone core develop करेगा।
इससे स्वदेशी टेलीकॉम स्टैक तैयार होगा, साथ ही टाटा ग्रुप और इसके साझेदार की क्षमता बढ़ेगी। बयान में कहा गया है कि इस तकनीक का कमर्शियल डेवलपमेंट जनवरी 2022 से उपलब्ध होगा। बयान के मुताबिक टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज अपनी ग्लोबल सिस्टम इंटीग्रेशन एक्सपर्ट को साथ लाएगा और three GPP and O RAN standard का एंड टू एंड सॉल्यूशन उपलब्ध कराने में मदद करेगा। एयरटेल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इस स्वदेशी सॉल्यूशन को फाइव जी रोल आउट प्लान के तहत डिप्लॉय करेगा।
इसके लिए पायलट प्रोजेक्ट जनवरी 2022 से शुरू होगा। यह made in India 5G product और सॉल्यूशन ग्लोबल स्टैंडर्ड के आधार पर तैयार किए जाएंगे। इस 5G सॉल्यूशन के एयरटेल के ड्राइवर और ब्राउनफील्ड नेटवर्क में कमर्शियल परीक्षण के बाद भारत के लिए निर्यात के अवसर भी पैदा होंगे। भारत अभी वैश्विक स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा टेलीकॉम मार्केट है। एनालिस्टों का कहना है कि टाटा ग्रुप के साथ साझेदारी से भारती एयरटेल का मनोवैज्ञानिक तौर पर मनोबल बढ़ेगा। 2016 में शुरू हुई रिलायंस जियो के कारण भारती एयरटेल पर दबाव बना हुआ था। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
शेयर बाजार के रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत, सेंसेक्स तिरपन हजार और निफ्टी पंद्रह हजार आठ सौ सत्तर के पार। सेंट्रल बैंक और आईओबी का होगा निजीकरण, इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी बेचेगी सरकार।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news.